Ukraine का माहौल जैसे न्यूज़ चैनल भी दिखा रहे हैं, लगभग वैसा ही था। कोई न्यूज़ चैनल झूठ नहीं बोल रहा था कि कुछ भी हो सकता है। उस टाइम हम जब हम हमारी सिटी वैसे बॉर्डर से काफ़ी दूर है, ये रशिया के बॉर्डर से, हम वहाँ पर वो सेफेस्ट सिटी मानी जाती थी। हमारे टीचर्स भी यही बोलते थे कि अभी ये सेफेस्ट सिटी है, वैसे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन तब ट्वेंटी थर्ड फेब को सुबह में जब हम उठे तो वहाँ पर ब्लास्ट हुआ, ये इवानो में ही, हमारी सिटी में वो एयरपोर्ट उन्होंने ब्लास्ट कर दिया। तो तब से वहाँ पर दहशत का माहौल हो गया। जो जो सिटी सबसे सेफ़ मानी जाती थी उसमें भी ब्लास्ट हुआ है, तो आप समझ सकते हो हमारे से लगभग बारह दस बारह किलोमीटर दूर होगा एयरपोर्ट, तो वहाँ पे ब्लास्ट हुआ था। तो हम घबरा गए थे सभी।
वहाँ से किस तरह चले आप, कितने युवक वहाँ से चले और किस तरह सहारनपुर पहुँचे?
हमने खुद ही अपने एक्सपेंसेस पर टैक्सी बुक की, पाँच छः टैक्सी हमने, एक बस और छः पाँच टैक्सी बुक की थी। तो वहाँ से हमने सफ़र तय किया था। लगभग हम डेढ़ सौ से दो सौ लोग थे छः छः गाड़ियों के गाड़ियों के अंदर। तो फिर हमने वहाँ से एक सौ अस्सी किलोमीटर का सफ़र तय किया जी, बाय रोड, बाय ट्रांसपोर्ट।
बाय रोड।
फिर उसके बाद उन बसेस ने, टैक्सी ने हमें पंद्रह किलोमीटर पहले बॉर्डर से रो, रोक दिया था, क्योंकि ट्रैफिक इतना था कि बस जा नहीं सकती थी। तो हमने वहाँ से फिर पैदल का सफ़र तय किया बारह से पंद्रह किलोमीटर अपने लगेज के साथ, जैसे तैसे करके हम कुछ घंटों बाद शाम तक हम वहाँ पहुँचे।
बॉर्डर की अगर बात करें तो बॉर्डर पे दिखाया जा रहा है कि रशियन जो है, रूस के जो सैनिक हैं वो महिलाओं को मार रहे हैं, लड़कों को मार रहे हैं। क्या इस तरीके का माहौल देखा आपने?
नहीं, वहाँ पर है रशियन रशियन तो नहीं है, यूक्रेनियन है, यूक्रेनियन बॉर्डर है, फिर रोमानिया बॉर्डर है। अब पहले ही रोमानियन बॉर्डर में एंटर करने के लिए हमें यूक्रेनियन बॉर्डर क्रॉस करना पड़ेगा। अब वहाँ पर मार्शल लॉ भी लगा हुआ है। तो इतने जब हम पहुँचे वहाँ पर तो लगभग मेरे हम पहुँचे तो एक हज़ार लोग थे, एक हज़ार स्टूडेंट्स थे, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के लोग थे। तो उन उस भीड़ से बाहर निकलना, बॉर्डर को क्रॉस करना एक खुद में ही एक कंपटीशन था, एक स्ट्रगल था। तो किसी तरीके से हम आठ घंटों की आठ दस घंटे खड़े रहे वहाँ पर लाइन में। तो किसी तरीके से बस धक्का मुक्की जैसे भी करके रश से उसे क्रॉस करने के बाद हम यूक्रेनियन बॉर्डर क्रॉस किया। फिर हमने रशियन बॉर्डर में एंट्री की, रो, रोमानियन बॉर्डर में एंट्री की।
रोमानिया। अच्छा, operation ganga चलाया जा रहा है सरकार की तरफ से, तो उसका क्या लाभ मिल रहा है वहाँ पर जो भारतीय हैं?
लाभ तो इधर दूसरी कंट्री से तो बहुत अच्छा उन्होंने काम किया हुआ है operation ganga का, लेकिन यूक्रेनियन के Ukraine के अंदर इवैक्यूएशन नहीं हो पा रहा है। बच्चे खुद बर खुद एक्सपेंसेस करके जा रहे हैं। अगर एक सिस्टमेटिक वे बनाया जाए कि इस सिटी से इतने बच्चे जाएंगे बॉर्डर पर, और एक ही बॉर्डर पे लोग जब सारे के सारे एक ही बॉर्डर पे पहुंच जाएंगे तो रश तो ज़्यादा होना ही होना है। अब चार बॉर्डर हैं, पोलैंड बॉर्डर है, स्लोवाकिया है, हंगरी है और ये रोमानिया है। अब इन चारों पे अगर थोड़े थोड़े डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाएं तो उसमें फिर ईज़िली रहेगा कि अगर you बच्चों को इवैक्यूएट करना।
अभी घर पर।
तो आप जिस तरह से घर पे आए हैं तो कैसा महसूस कर रहे हैं अब आप?
बहुत सारे बच्चों को तो खुशी महसूस हो रही होगी, लेकिन मेरा कोई ऐसा नहीं है, क्योंकि मेरे दोस्त जो जितने भी वहाँ इंडियन हैं वो सारे मेरे भाई और बहन ही हैं। तो मैं उन मैं ये मुझे कोई खुशी महसूस नहीं हो रही है कि मैं अपने घर आ गया हूँ, क्योंकि अभी तक एक हर एक बच्चा नहीं अपने घर पहुँचा है और जब तक एक भी बच्चा रह जाएगा तो मुझे तो कोई खुशी महसूस नहीं होगी, क्योंकि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हमारी और हमारे गवर्नमेंट की है।